हेलो फ्रेंड्स मैं हूं सुमन आपको स्वगत करता हूं आज एक नई वीडियो में तो आज चालू करते हैं तो देखते हैं यह जो चेन है यह जो चेन सो में लगता है लकडी काटने वाला जो मेशिन रहता है अपने मेरा पिछले वीडियो में देख्या होगे जो कि यह जो ना यह पेड़ को काड़ता है जो लक्री करता है तो ISM recommended कम एक अ मर्मस्वें धैसे रहता है right कि इसमें ही लक्री काड़ता है लोग देखितने जयसी क मैं अट TM 2018 तो 2 यह सब्सक्राइब तुझ तो यह झाय सकैने होता है श्रॉप में नियुक्तेु loh debated तो इस्में धार रहता आगे तो यह क्या होता है ज्यादा यूच्फने के बात धर छो खालाप हो जाता है जो टीथ रहता है इसका तो इसको हम धार भी दे सकते हैं ऐसा मैसिन है मेरे पास तो इसके उपर में एक वीडियो बनाने वाला हूं जो की बहुत आच्छे हमने वाला है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्रीज फास्ट से लास्ट तक मेरा वीडियो को देख सकते हैं तो चैनल को धार देके आप फिर से मैसिन में यूज कर सकते हैं तो ठीक है अच्छे से देख लिजिए मेरे वीडियो को और यह देखिए यह मेरा मैसिन है जो मैं बोल रहा था यह मैसिन से मैं चैनल को धार देता हूं दख सकते हैं मैसिन मेरा कि देखिए यह जो मैसिन है यह हाइमेक्स कॉम्पानी का आता है यह इसके अंदर एक धार करने वाला पत्थर जो सा रहता है राउंड प्लेट तो यह मैसिन क्या करता है इसको घुमाता है इसके बाद यह यहां से ऐसा आगे पीछे होता है और यहां इसके उपर इसके यह जो है ना इसके उपर इसके उपर चैन चलता है तो मैं यह चैन लगा के आपको दिखाता हूँ चैन कैसे लगा जाता है और इसके बाद धार कैसे निकालते हैं तो ठीक है देखिए मेरा वीडियो को और लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कीजिए मैं ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहूंगा तो इसको एक बार चालू करके मैं दिखाता हूं एक कैसे चलता है यह देखिए तो यह जो चेन है इसको हम ऐसा लगा लेते हैं इसके अंदर से ऐसे डाल देते हैं इसके उपर से बाद में यह बला प्रेट के नीचे से आप देख सकते हैं यह पूरा एक लाइन जैसे आजाता है इसके उपर तो वह खींचने से वह आगे जाता रहता है इसा देखिए तो अभी क्या होता है इसमें यह देखिए यह घुनता है यहाँ पर कुछ डिरेक्शन लिखाएं यह डिग्री है यह जो है 360 डिग्री है तो इससे क्या होता है इसको सेटिंग दिया हुआ है यह 0 है यह 5 डिग्री 30 35 25 यह 0 यह 15 फिर 30 30 35 तो इसमें क्या होता है सेटिंग में जो कि हमारा चेन रहता है यह चेन यह क्रोस में रहता है यह 30 degree यह 35 degree में cross जैसे रहता है तो यह सीधा रहेगा तो इसको धर नहीं रहेगा तो इसके लिए क्या होता है थोड़ा cross रहता है तो इसको यहां पर ऐसा घुमा के एड़जस्ट किया जाता है यह जो मार्क देख रहे हैं इसके उपर यहां पर आकर बेटते हैं 30 पर नहीं तो 35 पर तो हम ऐसा 30 में रख सकते हैं या 35 में भी रख सकते हैं तो चेन की हिसाब से रखना पड़ता है तो और क्या है यह दोनों साइड क्यूं है इसा दो इसमें क्य होता है एक इसका जो यह ब्लेट रहता है ना यह टीट एक यह साइड को रहता है और जो दूसरा वाला है आप देख सकते हैं यह वाला देखिए यह ओपोजीट है यह देखिए यह देखा यह देखिए यह ओपोजीट है तो आपको पता ही है तो यह दोनों ओपोजीट रह तो इसके बज़े से यह दोनों साइट एड़जस्ट करना पड़ता है यह दोनों साइट यह साइट भी 30 या 35 को आता है और यह साइट को भी घुमता है ठीक है तो हम देखते हैं इसको कैसा धार लगाते हैं पर यह जो पॉइंट है यह जीरो पर हें तो यह बाला जो है यह चेन भी हम लोग यह साइट को लेंगे राइट साइट को देंगे थर्टी पर इसके बाद यहां पर यह आएगा तो एसा यह दिखेंगे अब क्या होगा यहां पर यह जो मैसीन है यह ऐसा आके वो टीत को लगेगा तो इसको क्या करना पड़ेगा तो यह जो यह यहां पर देखिए यह जो प्लेट है यह यहां पर ऐसा पीछे रहता है ऐसा रह जाता है जब चैन ऐसा पीछे खिंचते है न तो पीछे नहीं कि ये जो लोक कि ये लोक क कर करकता है ठीक है तो अभी क्या करेंगे ये लोख हो गया हमारा लेकिन जो ये एडेस्ट्मेंट कि आखिए यह वॐ नहीं है बरबर देख सकते हैं तो क्या कर सकते हैं इसको यह जो पीछे वाला है यह इसको घुमाना पड़ता है थोड़ा पीछे और यह थोड़ा पीछे आया झाए तो इसके बाद इसको और और थोड़ा पीछे जाएगा खाली थोड़ा यह देखें मैं थोड़ा घुमा रहा हूं फिर थोड़ा आया अभी अभी जाएगा अभी देख सकते हैं मैं थोड़ा पीछे लिया तो अभी थोड़ा देखेंगे एक बार एड़्जस्ट कर लेंगे तो एक साइट का चेन को आप डायरेट एक एक बार करके मार सकते हैं ठीक है और देखिए यह साइड में भी एक टाइट करने को मिलता है आपक यह जब chain चलता है अंदर से तो यह उसका adjustment है वो थोड़ा ही टाइट करके रखना क्यूंकि यह chain ये side ये side यह side इसा नहीं हो सकते यहां पर धार देने के time में यहां पर तो बराबर धार नहीं होता है तो इसके बज़े से ये इसको थोड़ा ये थोड़ा ही टाइट करके जैसा खीचने से चेन आ सकते हैं नहीं तो टाइट करके लूच करके भी मार सकते हैं आप धार ठीक है तो यह हो गया मेरा ऐसा अड़्जास्टमेंट पूरा तो मैं चालू करके आपको दिखाता हूं देखिए खली हल्का सा टॉच करना है टीत को बस यह मेरा हो गया धार हो गया यह टीत तो इसको क्या करना है ऐसा आगे खीच लेना है बस और एक आगया टीत तो इसको पीछे की खीच लीजिए फिर इसको ऐसा घुमा के थाटी पे रख दीजिए ठीक है तो यह वाला टीद आगे आसा तो फिर से इसको देखना है यह देखिए यह यहाँ पर लगना चाहिए यह बराबर नहीं तो थोड़ा यह आगे किजिए यह थोड़ा आगे चेन को ढखलता है ठीक है तो बाद में इसको और एक बार देखिए यह देखिए यह परफेक्ट है अभी तो यह अभी चालू करेंगे देखिए ज्यादा नहीं दो से तीन बार आप लगाईए ग्राइंडर का जो प्लेट रहता है हुइल रहता है उसको टीद के जगा पे ज्यादा लगाने से खराफ हो जाएगा तो ध्यान से लग पर और कुछ प्रोब्लेम है तो मुझे कॉमेट कर सकते हैं तो उसके उपर भी मैं बता दूंगा आपको ठीक है तो यह हो गया मैसी नमारा जो पुराना वाला चेन है आप आसानी से धार दे सकते हैं और ऐसे इसको फिर से इसे लोक निकाल लिए फिर यह ऐसे चैन को अच् थेंक्यू वीडियो अच्छा लगे तो लाइक किजिए कॉमेंट किजिए सब्सक्राइब किजिए माई चैनल को और एसा अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए और बहुत कुछ मेसीन का वीडियो आने वाला है तो वह भी आप देख सकते हैं और काम कर रहे हैं तो क काम भी सीख सकते हैं 100% गेरेंटी के साथ बोल रहा हूं बहुत यह अच्छा अच्छा वीडियो आएगा थेंक्यू धन्यबाद